हाई एवरिवन एबार फिर से स्वागत है लक्समीज किचन में एक नई वीडियो के साथ तो फ्रेंड्स आज हम बना रहें मिठे सक्कर पारे इसे बनाने के लिए मैंने याँ पर लिया एक कप सूजी एक कप इसमें हम आठा मिलाएंगे और साथ ही में इसमें मिठी चीनी डा और यहां पारिक सूजी को मैंने मिक्सर के अंदर चला लिया था बिल्कुल बारिक कर लिया है और इसी के साथ में इसमें हम डाल देते हैं एक कप के करीब मीठी चीनी जिसे हम सूगर भी कर दिए अब इसको अगर आपके पास पीसी वी चीनी नहीं तो आप इसको चीनी को म मौयन के लिए इसके अंदर हम डालेंगे घी नमक डाल दिया है सुआत के अकोडिंग इसमें हमने सिर्फ आदा टेबल स्पून के गरीब डाला इससे हमारे जो फ्लेवर बहुत अचा हैगा घी को हम बिल्कुल गरम करके लेंगे यह देखिए बिल्कुल इसमें ताकि इसके में नए हो चैनल को सस्क्राइब कर लिजी इसके आगे जो बैल आइकन बटनों से प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो आप देख सकते हैं बिल्कुल हलकी हलकी आतों से हम इसे सारी से जोक अच्छा सा मिक् सूजी और घी ंड़ा को चिनी घी और नमक यजोक अच्छा सा मिक्स कर लेंगेच गीर देख सकते हैं इसको अप्रात मॉय प्रयारत मात्रा हो होच चुका है राया हाट के अंदर तो इसका मतलब है, निए त्विक्राटर पानी करके, इसका एक पादार बना रहेंगे जिस तरीके से आटा लगाते हैं तो इसके से इसके अच्छा सा डोक के तरह से त्यार कर लेंगे तो friends वीडियो को स्कीम मत कीजिएगा पूरा देखीगा तब ही आपको पता से लेगा कि हमने इस सक्रपारे कैसे बनाएं बहुत ही टेस्टी बनते हैं friends इस सक्रपारे और इन्हें हमें काफी दिनों तक महीनों पर हम इनको इस्टोर भी कर सकते हैं कहीं सफर वगरा में जाना हो तो भी इसमें हम इसको ले जा सकते हैं तो friends हम यहाँ पर पानी की जगें दूद का यूज करेंगे दूद से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और इस वो हमारे सक्रपारे बिल्कुल सौफ्ट बनेंगे और खाने में बहुत ही टैस्टी बनेंगे अगर आपकी दूद की जगे अगर आप इसको पानी में करना साथे हैं तो पानी में भी कर सकते हैं पूरी तरीके से optional है अगर आपको दूद में अच्छा ना लगे तो आप इसको पाने के साथ भी लगा सकते हैं लेकिन फ्रेंड्स मैंने यहां पर दूद डाला है दूद से बहुत अच्छे हमारे सक्करपारे त्यार होंगे और बहुत ही बढ़ी हमारा फ्लेवर भी आएगा तो देखे फ्रेंड्स इस तरीके से इसको में पूरा अच्छा सा मिक्स कर लेना है और इसको एक बड़ी आसा डो में इसको बना लेना है तो अभी आप देखेंगे कितना शांदार सा हमारा डो त्यार हो जाएगा और इसको में बनाकर कम से कम 10 या 15 मिंट के लिए कि छोड़ देंगे आप देख सकते हैं कितना चिकना चिकना लाजी के छोड़ देना है ताकि यह बिलकुल सोफ्ट रही और खराब ना हो तो और बड़ी आसा ही चाहिए एसको कितना बडया हैसा हमारा जोब बनकर त्यार हो तुका है इसको थोड़ा साहतों की साहतों से दुबारा से हम गूत लेंगे और यह देखिए इस तरीकी से हम इसको नीचे बेल लेते हैं देखिए मोटा मोटा ही बनाना है में सकर पारे तो इसको हम इस तरीकी से बेल लेंगे अगर आपके पास कोई पीजा कटर वगरा है तो आप उससे डिजायंदार बना सकते हैं अगर वो नहीं है तो आप अट? हम इसको सिंपल तरीके से काट लेते हैं तो देखीज इसको हम इसी पर यहीं पर चकु гр और चकु की सायधा से हम कक्टिंग लेंगे चोटे बड़े जितने वी साइज씨 plugin की आप ऐब साकर पारे बनाना चाहते हैं तो हम इस तरीकी के चोटे-चोटे सकरपारे में बना रही हुएं, तो इसको हम इस तरीके कटिंग कर लेए, नियुक्त कर लेंगे। मैंने ओल को पहले ही गैस पर रख दिया था ताकि ओल हमारा अचाँ सा गरम हो जाए। और गरम गरम ओयल में हम इसको एक एकर को इसको इस तरहार में डाल देंगे और बहत ही बड़ी हमारे सकरपारे बनने कर त्यार हो जाएंगे तो फेरंड्स वीडियो को सक्कीप मत किजिएगा पूरा देखेगा तभी आपको पता से लिए कि हमने सक्करपारे किस तरीके से बनाया हैं। यह देखे कितनी बड़ी हमारी सक्करपारे तयार हो चुकह हैं। और खाने में फ्रेंड्स बहुत ही बड़ीया रेसिपी बनकर त्यार होगी तो आप इस रेसिपी को जुरूर ट्राइ कीजिएगा और आप मुझे जब आपकी रेसिपी आप बनाए तो कैसी बनी आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा तो फ्रेंड्स वीडियो में बने रहें और वीडियो को स्कीप मत कीजिएगा और पूरा देखिएगा तो फ्रेंड्स कितनी शांदार हमारे सकरपारे त्यार हो चुके हैं देखिए इनको मैं ओल के अंदर डाल रहे हूं एक एक करके और यह कितने बड़ टो यह उन्दर से बहुत ही शांन दार बनेंगे और बाहर दे einzelगधार तो, उन्दर तो कीर एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी बनकर तिस्टूर कर सकते हैं कहीं सबीत है तो इस तरीके के बनाईए और काफी दिनों तक हम इसको रख सकते हैं तो अभी आप देख सकते हैं मैं इसको एक साइड से बन गए है हमारे दूसरी साइड से मैं इसको इस तरीके से पलट रही हूँ और आप देख रहे हैं तक कलर देखे कितना सुन्दरा चुका है तो फ्रेंड से सक्रपारे हमारे त्यार हो चुके इनको बाहर निकाल लेते हैं तो इन्हें एक टीशू पेपर में निकाल लेते हैं ताकि इनका जो एक्स्ट्रा ओयल वगरा है वो सारा सोख जाए तो कितने शांदार बने आप देख जरू कीजेगा और मिलते हैं कैसी सिंपल सी और आसान सी रेसिपी के साथ लक्समिज किचन तब तक के लिए धन्यवाद बाए बाए कमेंट करके जरू बताए कि आज की सक्रपारे आपको कैसे लगी है